तो very good afternoon to all of students, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, टॉपिक्स आपको अच्छे समझ आ रहे होंगे। टॉपिक हमारा फिलहाल हमारी बुक रन हो रही है complex analysis. तो देखते हैं कि आज की क्लास में किसको कितना तैयार है और complex पर आ रहे हैं। टॉपिक हमारा रन हो रहा था, चैप्टर Book है complex analysis. इस Book में हम लोग सीख रहे हैं कन्फॉर्मल। क्या सीख रहे हैं? कन्फॉर्मल। क्या सीख रहे हैं? कन्फॉर्मल।
यही है ना यार।
कन्फॉर्मल
अरे मेरे को ही नहीं मिल रहा है यार। सर पेज नंबर बताओ सर।
ट्रांसफॉर्मेशन
वन थर्टी सेवन
और मैपिंग। क्या कहा?
नई वाली
कन्फॉर्मल ट्रांसफॉर्मेशन और मैपिंग। तो सबसे पहले हम लोग समझने का प्रयास करते हैं भैया, बातचीत बिल्कुल बंद कर देंगे। अरे यार अभी क्वेश्चन यहाँ लिख देंगे तो सभी को मिल जाएगा, परेशान नहीं हो, परेशान नहीं हो। अभी क्वेश्चन यहाँ पर लिख देंगे तो सभी को मिल जाएगा। फिलहाल शुरुआत करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों से। कन्फॉर्मल का मीनिंग मैंने शायद बता दिया था, what is meaning, what is the meaning of the conformal, conformal mapping क्या है, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग सीख रहे थे, कुछ बेसिक सी बातें बताओ फिर हम लोग सीधे क्वेश्चन पर आ रहे हैं। जैसे कि कन्फॉर्मल में आप जानते हैं मैग्नीट्यूड और rotation ऑफ the sense, दो चीज़ों पर हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था और इसमें हम लोगों ने दो चीज़ें डिस्कस की हुई थी, एक आइसोकोनल, दूसरा कन्फॉर्मल। फिर उसके बाद में कन्फॉर्मल में हमें लगता है हम लोग टाइप पर आ गए थे कि जब ट्रांसफॉर्मेशन होता है, जब ऑब्जेक्ट एक्स वाई प्लेन से यूवी प्लेन पर जाता है तो शायद उसमें कुछ चेंजमेंट होता है, और वो चेंजेस किस तरीके के होते हैं, चार तरीके के चेंजेस आपको बताए गए थे, कौन कौन से? हाँ, translation, good, translation, magnification, rotation, inversion. Inversion में क्या होता है? एक न्यू स्ट्रक्चर मिल जाता है, ठीक है। rotation में क्या होता है? सही है, रोटेट कर जाएगा। translation में क्या होता है? और फिर magnification में क्या होता है? साइज छोटा या बड़ा हो जाता है, बढ़िया। फिर इसके बाद में हम लोगों ने सीखा था मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन। क्या सीखा था? मोबियस। मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन को और किस नाम से जानते हैं? Bilinear transformation. Structure का जो फॉर्म होता है वो क्या होता है? बढ़िया, W is equals to A Z plus B upon C Z plus D। बढ़िया, ये कब रिप्रेजेंट करता है बाइलिनियर को? A D minus B C does not equals to zero. अति उत्तम, सर्वोत्तम। जब बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं तो चलता है कि जो बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन है वो असल में कन्फॉर्मल की सारी प्रॉपर्टीज को अपने अंदर कंटेन करता है। अच्छा, जिसको हम लोगों ने मैथमेटिकली देखा भी था, इसमें translation, फिर magnification और rotation, I think तीनों ही इसके अंदर जनरेट हो गए थे, ठीक है। ये जो चार तरीके के यहाँ पर ट्रांस ट्रांसफॉर्मेशन है, मतलब जो भी हम लोग जिस तरीके से मैपिंग कराते हैं तो ये चार का मिक्सअप फॉर्म भी हमें देखने को मिलता है, जैसे कि magnification और rotation को एक साथ मिक्स कर दिया जाता है, या फिर inversion. Inversion तो एक केस ही अलग हो जाता है, translation और rotation को हम मिक्स कर सकते हैं, translation और magnification को हम मिक्स कर सकते हैं। तो ये चार से फिर कई प्रॉपर्टीज आगे जनरेट होने लगती हैं। लास्ट क्लास में मुझे लगता है यहाँ तक सीख लिया था। इसी के साथ में हम लोगों ने सीखा सीखा था mod of z minus a upon mod of z minus b equals to k. ये कब स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है और कब सर्किल को रिप्रेजेंट करता है? ये कब स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करेगा, कब सर्किल को रिप्रेजेंट करेगा? हाँ गुड, बढ़िया, बहुत बढ़िया Sandeep. K does not equals to minus one पर ये किसको रिप्रेजेंट कर देता है? सर्किल को रिप्रेजेंट कर देता है। जबकि k इक्वल्स टू वन पर ये किसको रिप्रेजेंट कर देता है? स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट कर देता है। तो कुल मिलाकर के ये जो स्ट्रक्चर है ये दो सिस्टम को अपने अंदर कंटेन करेगा, इधर शोज दी स्ट्रेट लाइन और शोज दी सर्किल। बात समझे या नहीं समझे? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा कुछ और बताया था? इसके अलावा शायद और कुछ नहीं बताया था, बस इतना ही हुआ था। कुछ मिसिंग तो नहीं है अभी तक? ठीक है, दो तीन चीजें छूट रही थी, याद आ गई। एक तो फिक्स्ड पॉइंट मिसिंग हो रहा था। तो फिक्स्ड पॉइंट को जब हम लोग डिस्कस करते हैं तो फिक्स्ड पॉइंट में क्या होता है कि जब यूवी प्लेन से डब्ल्यू यानी यूवी प्लेन से, सॉरी, जब एक्स वाई प्लेन से यूवी प्लेन पर हम लोग आते हैं तो उस दौरान जब स्ट्रक्चर ट्रांसफॉर्म हो रहा होता है तो उसमें कोई एक पॉइंट ऐसा होता है जिसमें परिवर्तन नहीं होता है, जो कि फिक्स हो चुका होता है, और वहां से फिर हमको पता चलता है फिक्स्ड पॉइंट। फिक्स्ड पॉइंट के लिए कितनी टाइप की थ्योरीज बताई थी, बताइए शीतल। हाँ दो, बहुत बढ़िया। कौन कौन सी? जबकि हाँ, जबकि सेम है और जबकि डिस्टिंक्ट है। बोलो अनुप, जब सेम होते हैं तब फिर क्या होता है structure? One upon W minus P equals to one upon Z minus P और प्लस के। बढ़िया पर बात, यहां पर पी जो है वो क्या है? वही तो है फिक्स्ड पॉइंट। गुड मानसी, वही तो है क्या फिक्स्ड पॉइंट, सही है। और जबकि हम लोग बात करते हैं कि जबकि डिस्टिंक्ट होंगे तब, श्वेता बताइए जरा, जब डिस्टिंक्ट होंगे तब क्या होगा? क्या ही देख रही हैं आप उसका चेहरा, बोलो। W minus P upon W minus Q equals to Z minus Z minus K Z minus P upon Z minus Q. K यहां से तीन तरीके के नेचर को कंटेन कर लेता है। पहला नेचर क्या होता है? पहला नेचर अखंड बोलो यार, क्या ही कर रहे हो। पहला नेचर क्या होता है? K is greater than zero पर क्या बताता है? दूसरा केस एलिप्टिक क्या होता है? आई अल्फा, अल्फा अल्फा क्या होगा? Does not equals to zero होगा। और तीसरा केस क्या होता है? हाँ, इसमें ए की वैल्यू क्या क्या होगी? वन, वन नहीं होगी, वन नहीं होगी, ए ग्रेटर देन जीरो होगा, वन नहीं होगा। Alpha does not equal to zero किसको बताता है ये? सही है, लक्सोडर्मिक को। बढ़िया, यानी कुल मिलाकर के इतने केसेस हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। कुछ और तो मिसिंग नहीं हो रहा है? कुछ और तो हाँ, एक सेक्शन मिसिंग हो रहा है जिसमें कि अगर हमें बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन खुद जनरेट करना हो, अगर बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन जनरेट करना होगा तो बोलो बाबू अखंड, अगर बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन जनरेट करना होगा तो तीन पॉइंट्स अगर हमको गिवन है तो उसको हम लोग किस तरीके से इवैल्यूएट करते हैं, माने क्रॉस सेक्शन सिंपली हम जानना चाहते हैं, क्रॉस रेशियो। बोलो जल्दी से।
W one two three upon W three two one और Z one two three upon Z three two one. Shweta last class में याद करा तब भी नहीं याद हुआ, श्वेता लास्ट क्लास में याद करा तब भी नहीं याद हुआ। अरे तो फिर क्यों नहीं बता रही हो भाई, क्यों ही नहीं बता रही हो? देखते हैं जरा, समझने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कि क्या हो सकता है। ए, इसको फटाफट नोट करो, अभी मैं आ रहा हूँ, अभी मैं आ रहा हूँ।
सर इसमें क्या होगा?
ठीक है, बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, सभी लोगों ने अच्छा जवाब दिया। अब चलो आज की क्लास की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि क्या हो सकता है, क्या सीख सकते हैं। ठीक है, दो तीन चीजों को हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। आ, एक हम लोग बढ़ रहे हैं, आ, कोई भी एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं और प्रॉब्लम डिस्कस। हाँ श्वेता, आपसे बात हो रही थी, मुझे याद आया। क्रॉस रेशियो में कितने केसेस बनते हैं, सारे केसेस गिनवाओ क्रॉस रेशियो में। हाँ कृतिका बोलो। अरे पता कैसे नहीं है यार, एक तो जबकि तीनों के तीनों ही पॉइंट्स, मतलब जेड प्लेन के थ्री पॉइंट्स और डब्ल्यू के थ्री पॉइंट्स आपको गिवन हो। दूसरा जब सिंगल एक इन्फिनिटी होता है और जब दो इन्फिनिटी होते हैं। सिंगल एक इन्फिनिटी का मतलब है या तो जेड पर होगा या फिर डब्ल्यू पर होगा, और दो इन्फिनिटी का मतलब क्या है, या तो वो, या तो वो, हाँ जेड में भी होगा और डब्ल्यू में भी होगा। पिछले वाले में या चल रहा था, इस बार क्या चल रहा है, और चल रहा है। पिछली बार में या चल रहा था, इस बार क्या चल रहा है, और चल रहा है। आगे बढ़ा जाए, देखते हैं भाई, देखते हैं, अभी सब कुछ क्लियर होता है। ठीक है, एक क्वेश्चन हम लोग पिक करने की कोशिश कर रहे हैं और देखते हैं कि क्या हो सकता है। और क्वेश्चन में कहा गया है सिक्स का पार्ट बी, सिक्स का पार्ट बी, सिक्स सेवेंथ बता दें, कौन सा बता दें, दो हज़ार सात और नौ में पूछा गया, सेवेंथ का पार्ट ए डिस्कस करेंगे। सेवेंथ का पार्ट ए मेरी बुक से एक सौ पांच। हाँ, mod of z minus five is to five, mod of z minus five, mod of z minus five is to five. ठीक है, है, है,
एक पेज आगे बढ़ो।
आगे बढ़ा जाए, आगे समझ, समझने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कि क्या हो सकता है। Mod of z minus five is to five, आप जानते हैं कि ये किसका इक्वेशन लिख दिया गया, सर्किल का इक्वेशन लिखा गया। बोलो लिखा गया या नहीं लिखा गया है? अरे यार साफ साफ हम लोग जानते हैं कि z minus a equals to r होता है। R मतलब रेडियस पांच हो गया और a यहाँ पर सेंटर जो है वो कहाँ पर शिफ्ट हो गया है, फाइव पर शिफ्ट हो गया है। हालांकि इसी को अगर आप कार्टेशियन फॉर्म पर लेना चाहते हैं, z की वैल्यू पुट कर दो x प्लस आयोटा y। बात समझे कि नहीं समझे, मामला फिट हो जाएगा। फिलहाल हमारा उद्देश्य ये नहीं था, हमारा उद्देश्य क्या है जरा इसको समझने का प्रयास करते हैं। इस सर्किल का इमेज निकालना है, इस सर्किल का क्या जनरेट करना है, इमेज जनरेट करना है। और किसके करस्पॉन्डिंग, तो देखो वो बता रहा है w equals to z upon z plus one. इस ट्रांसफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग इसका इमेज हमको बताना है कि क्या होगा। ठीक है, सिंपल सा कंसेप्ट है। एक तरफ हमारे पास क्या एग्जिस्ट कर रहा है, एक तरफ हमारे पास एग्जिस्ट कर रहा है सर्किल, यानी ये, ये जो है ये जेड प्लेन माने एक्स वाई प्लेन, और इसका इमेज हम जानना चाह रहे हैं कि दूसरी तरफ क्या होगा। और क्या होगा मतलब, क्या होगा मतलब यही पता करना है क्या होगा।
अब ये हमारे पास यूवी प्लेन आ गया है, ठीक है। देखते हैं भाई क्या हो सकता है। फिलहाल हमारे पास जो गिवन है उसमें z हमारे पास गिवन है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से z की वैल्यू जनरेट करेंगे in term of w। W z plus one equals to z, बोलो क्रॉस मल्टीप्लाई कराए हैं, यहाँ से w z plus w equals to z, बोलो बनता है या नहीं बनता है। एक काम करते हैं कि z को वापस से ट्रांसफर कर लाते हैं, तो z minus one minus W, बोलो बनेगा या नहीं बनेगा। तो z की वैल्यू माइनस का w upon w minus one, बोलो बनता है या नहीं बनता है। माने z equals to w upon one minus w, बोलो बनेगा या नहीं बनेगा। इस रिजल्ट को उठाएँगे और उठा करके कहाँ रख देंगे, इन इक्वेशन वन। किसमें, इन इक्वेशन वन। वन में पुट कर रहे हैं और समझने का प्रयास करते हैं कि वन में अब हम लोग क्या कर सकते हैं। रख देते हैं भाई। तो यहाँ से आपको देखने को मिलता है z की जगह पर w upon one minus w equals to five, ये मॉडुलस वैल्यू आई। आप जानते हैं मॉडुलस की ये प्रॉपर्टी होती है, मॉड ऑफ z square को क्या लिख सकते हैं, z z बार लिख सकते हैं। अभी तो सिंप्लीफाई हो नहीं सकता है, कुछ मिसिंग है, और मिसिंग ये है कि इसमें माइनस फाइव चल रहा है, इक्वल्स टू फाइव। डन। तो हमने यहाँ से क्या किया, हमने इस पर, आ, इस पर हमने रन करा दिया, एलसीएम ले लिया, W minus five one minus W whole upon one minus W इसका टू क्या मिल जाता है, फाइव मिल जाता है। यहाँ से W minus five plus five W equals to one minus W equals to five, यहाँ से क्या मिल जाता है, six W minus five one minus W equals to five. बोलो बनता है या नहीं बनता है। अभी हमको क्या करना है कि हमको सिंपली पता करना है कि स्ट्रक्चर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हमने क्या किया, स्क्वायरिंग बोथ साइड करा दिया। कितनी साइड स्क्वायरिंग कराया, बोथ साइड। क्या वो वाली प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हैं, जब वहाँ पर z z बार बन रहा है क्योंकि इंटरनल पार्ट में z है, तो यहाँ पर क्या बनेगा w और फिर w बार, तो six W minus five upon one minus W equals to five. समझने का प्रयास करना, जब बार चलेगा, जब ये वाला बार आएगा तो ये पूरे एक्सप्रेशन पर बार जनरेट होगा, तो मतलब ये होल बॉडी पर बार आएगा। फिर ये बार क्या होगा, सेपरेट होगा, तो जब सेपरेट होगा तो ये सबके पास जाएगा। अब बार क्योंकि कॉन्जुगेट प्रॉपर्टी है, कॉम्प्लेक्स की प्रॉपर्टी है, तो क्या सिक्स पर अपना चमत्कार दिखा पाएगी, नहीं दिखा पाएगी। फाइव एज इट इज रहेगा, सिक्स एज इट इज रहेगा, वन एज इट इज रहेगा। हाँ, डब्ल्यू की जगह पर क्या हो जाता है, डब्ल्यू बार हो जाता है। अब एक काम करते हैं कि थोड़ा सा सेपरेट कर लेते हैं, न्यूमरेटर अलग डिनोमिनेटर अलग, क्रॉस मल्टीप्लाई करा दिया जाए। क्या क्रॉस मल्टीप्लाई करा सकते हैं, सिक्स डब्ल्यू माइनस फाइव, बोलो भाई Sandeep, six W bar minus five equals to यहां से फाइव या ट्वेंटी फाइव होगा, तुम ही गलत करवा रहे हो, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर भी क्या जनरेट हो जाता है, ट्वेंटी फाइव। यहाँ से बोलो क्या मिलता है, वन माइनस डब्लू और वन माइनस डब्लू बार। आगे बढ़ा जाए, यहाँ से सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स डब्लू डब्लू बार, फिर, फिर माइनस का थर्टी कॉमन हो जाएगा, डब्लू प्लस डब्लू बार बना देगा, फिर प्लस का ट्वेंटी फाइव बना देगा, equals to twenty five, one minus W plus W bar बना देगा, प्लस डब्लू डब्लू बार बना देगा। बोलो भाई ये बन रहा है या नहीं बन रहा है? बन रहा है, ठीक है। कुछ टर्म्स को कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, कुछ टर्म्स को कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं तो thirty six W W bar minus, अरे कुछ कैंसिल वैंसिल नहीं होगा यार, अरे हो सकता है thirty W plus W bar plus twenty five equals to twenty five minus twenty five W plus W bar और प्लस का ट्वेंटी फाइव डब्लू डब्लू बार। सबको वन साइडेड ले आओ। थर्टी सिक्स में से ट्वेंटी फाइव चला जाता है तो मुझे लगता है इलेवन डब्लू डब्लू बार, ट्वेंटी फाइव इधर तो माने माइनस का फाइव डब्लू प्लस डब्लू बार, और फिर ये कैंसिल हो जाएगा ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव। ठीक है भैया अभिनंदन, बहुत ज़्यादा तुम क्लास बहुत मिस करते हो, क्या ही बात है। We also know, we also know, यह भी जानते हैं z की वैल्यू क्या होती है, x प्लस आई वाई, और w की वैल्यू क्या बताई थी, u प्लस आई वी। तो w equals to u plus iota v। तो बताओ जरा w बार यहाँ से क्या जनरेट हो जाएगा, u माइनस आई वी। मन को तसल्ली नहीं मिल रही है, एक बार ऐड कर देते हैं, नहीं नहीं मल्टीप्लाई करा देते हैं, नहीं एक बार ऐड कर देते हैं। जब ऐड करते हैं तो w प्लस डब्लू बार की वैल्यू क्या हो जाती है, टू you. और जब, जब हमने दोनों का करा दिया क्या मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई कराने पर क्या मिलता है, W W bar equals to U square plus V square. कोई समस्या है यहाँ तक? बढ़ा जाए आगे, सारी वैल्यूज को उठाओ ला करके रख दो। जैसे ही एक्सप्रेशन के अंदर रखा हमें क्या देखने को मिलता है, बोलो भाई, इलेवन डब्ल्यू डब्ल्यू बार की वैल्यू क्या मिल जाती है, U square plus V square, और ये टू you है, ट्वेंटी फोर नहीं है यार। यहां से क्या है, माइनस का फाइव और साथ में two u equals to zero, माने eleven U square plus V square minus का ten u equals to zero. अभी भी कुछ कम अच्छा लग रहा है, हमको क्या करना चाहिए, हमको सिंपली इलेवन से डिवाइड कराना चाहिए, U square plus V square minus U equals to zero. आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, ये स्ट्रक्चर क्या है इस बात की पुष्टि की जाएगी। लास्ट क्लास में इक्वेशन ऑफ कॉनिक सिखाया था, लास्ट क्लास में इक्वेशन ऑफ कोन बताया था, क्या थी इक्वेशन ऑफ कोन? हाँ बिल्कुल सही जवाब है, x square plus Y square, हाँ हाँ सही है, गुड गुड गुड,
Y square plus two h x Y plus two G x plus two
हाँ सही है। ये सर्किल को कब रिप्रेजेंट करेगा?
और वाई स्क्वायर के
सेम होंगे, बस। गुड, एक्स वाई का कोएफिशिएंट क्या होगा? जीरो होगा, बढ़िया। तो अभी हमें ये पता चल रहा है कि इसमें एक्स वाई का कोई टर्म नहीं है और साथ में जो है you square का और जो we square का कोएफिशिएंट है वो दोनों भी क्या है, सेम हो चुके हैं। एक चीज तो क्लियर होती है कि किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये सर्किल को रिप्रेजेंट कर रहा है। हम ये भी पता कर लेते हैं कि इसका रेडियस कितना होगा, क्योंकि वहां पर भी हमको सेंटर और रेडियस पता था। तो अभी हम यहाँ से यही कंफर्म करने जा रहे हैं। आगे बढ़ा जाए, यहाँ से देखो भाई कंपेयर करा दिया, ऑन कंपेयरिंग किससे कंपेयर करा दिया जाए, U square plus V square plus two U X plus two V Y plus plus C equals to zero. तो यहां से हमको देखने को मिलता है u की वैल्यू क्या, माइनस का फाइव अपॉन इलेवन, v की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। ये क्या ही चल रहा है, two G U two F V, X और वाई का रिप्लेसमेंट u और वी से करा दिया है। एक्स और वाई का रिप्लेसमेंट किससे कराया है, यू और वी से, ठीक है। तो यहां से जो g की वैल्यू आएगी वो क्या आ जाती है, माइनस का, माइनस का फाइव बाई इलेवन, और f की वैल्यू क्या आ जाती है, जीरो, c की वैल्यू क्या आ जाती है, जीरो। चलो फिर देखते हैं किसमें कितना है दम। सेंटर बताओ, जबकि इक्वेशन दी गई है u, हाँ, minus g comma minus F, बढ़िया प्रभात, बहुत बढ़िया। तो सेंटर की हम लोग बात करते हैं तो सेंटर में क्या आ जाता है, minus g comma minus F, माने माइनस जी की वैल्यू क्या है, यानी five upon eleven comma zero. बोलो बनता है या नहीं बनता है? जबकि हम लोग रेडियस की अगर हम बात करते हैं तो रेडियस के लिए फॉर्मूला क्या बनता है,
G square
G square plus F square minus C होता है। आप कुछ भावुक हो रहे थे, G square plus F square minus C, C क्या है, जीरो है, एफ क्या है, जीरो है। और तो जी का स्क्वायर जब करोगे तो सिंप्लीफाई करने के बाद क्या फाइव अपॉन इलेवन ही तो मिलेगा, बोलो मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो कुल मिलाकर के रेडियस आ चुका है और क्या पता चल गया है, सेंटर पता चल गया है। थोड़ी सी इसकी भी चर्चा कर लेते हैं, इसकी चर्चा लेकिन कहाँ की जाए, ये एक समस्या वाली बात है। चलो इसी जगह पर कहीं, इसी जगह पर कहीं z की वैल्यू एक काम करो सीधे रख दो, z की वैल्यू क्या रख देंगे, x प्लस आयोटा वाई, क्या रख देते हैं, तो x minus five plus iota y equals to five, बोलो बनता है या नहीं बनता है? ये क्या है, ये बदतमीजी है। हाँ अभी सही है। अभी एक काम करते हैं, इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये देखने को मिलता है x माइनस फाइव का whole square plus y square equals to two square. Centre इसका किस पॉइंट पर होगा, सेंटर कहां पर होगा, गुड, फाइव कॉमा जीरो पर होगा, और रेडियस इसका कितना है, फाइव चल रहा है। बात समझे या नहीं समझे? तो कुल मिलाकर के जब हमने सर्किल को ट्रांसफॉर्म कराया with the help of this mapping, this bilinear transformation, तो हमने देखा सर्किल किसमें बदला, सर्किल में बदला। बोलो बदला या नहीं बदला? और साथ ही साथ पहले भी जो सेंटर था वो किस पर लाई कर रहा था, एक्स एक्सिस पर लाई कर रहा है। अभी जब इसको ट्रांसफॉर्म किया तो जो सेंटर है वो किस पर लाई कर रहा है, you axis पर लाई कर रहा है। माने रियल वाला रियल में गया, इमेजिनरी वाला इमेजिनरी में गया। नहीं मेरी बात समझे? समझ गए? बढ़िया, फटाफट इसको जल्दी से नोट करेंगे और फिर हम लोग आगे समझने का प्रयास करेंगे।
बताइए, कभी एक समय था कि कहाँ शीतल नोट नहीं करती थी, आज एक समय है देखिए शीतल में कितना बदलाव आ गया। शीतल आखिरकार कैसे बदल गई तुम इतना? अच्छा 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 अब ठीक है, अब आ, आगे से क्या करेंगे, रजिस्टर में सबका पर्सनल नंबर और प्लस मम्मी का नंबर। भाई इसी से पता चलता है, फीडबैक यही है। अब देखिए एक व्यक्ति की मम्मी का नंबर है तो देखिए वो नोट कर रही है, बाकी सब हमारे यहाँ पर देखिए सब बैठे हुए हैं, सबकी मम्मी का नंबर लेंगे अब। ठीक है, बढ़िया, ठीक है, देखते हैं। दो टाइप की थ्योरी सीखी होंगी लोअर क्लासेस में। एक सीखा होगा एफ इंटू जी, दो फंक्शन है, दो फंक्शंस का प्रोडक्ट सीखा होगा F into G, relation and function. एक सीखा होगा फॉग एंड गॉफ, एक सीखा होगा फॉग एंड गॉफ, याद आया? ठीक है। अब जरा जो क्वेश्चन नंबर नाइन है उसको ध्यान से देखो और बताओ वो किसका प्रोडक्ट का जो भी बता रहे थे प्रोडक्ट का केस है या फॉग और गॉफ का केस है? फॉग और गॉफ का केस है। अब ये हम कैसे पहचानेंगे कि ये प्रोडक्ट का नहीं फॉग और गॉफ का केस है? अगर प्रोडक्ट का होता तो क्या होता?
तो तो टी वन जेड और मतलब T T one inverse Z और T two Z
बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन में कहा गया है टी वन इनवर्स जेड और साथ में टी टू जेड, ये बात कही जा रही है। इसको जरा ध्यान से देखो तो अगर सच में ये प्रोडक्ट में होता तो ये बन रहा होता T one inverse Z into T two Z, ये बन रहा होता। ये किसका केस है? ये प्रोडक्ट का केस है। जबकि यहाँ पर देखो तो एक जेड मिसिंग है, देखो है मिसिंग कि नहीं है, तो मतलब क्या करना है T one inverse T two Z. बात समझे कि नहीं समझे? अब इसको बताओ कर पाओगे या हम बताएँ? हो जाएगा। सभी लोग, सभी लोग डन? हाँ अखंड डन, ठीक है। अखंड ने डन कहा तो फिर मैं भी मान लेता हूं। समझने का प्रयास करते हैं। थ्योरम नंबर, थ्योरम नंबर टेन पर आएंगे। लास्ट क्लास में थ्योरम नंबर नाइन तक पढ़ा दिया था, लास्ट क्लास में थ्योरम नंबर नाइन तक पढ़ा था, आज की क्लास में थ्योरम नंबर टेन पर हम लोग आएंगे और फिर समझने का प्रयास करेंगे। Theorem number ten, every bilinear transformation map circle or straight line into circle or straight line. Every bilinear transformation, every last class में थ्योरम नंबर नाइन तक बताया था,
थोड़ा आगे।
थ्योरम नंबर नाइन तक बताया था। टू ट्वेंटी एट, बस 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 वन ट्वेंटी एट मिली सभी को। क्या बात कह दी गई है, क्या बात कही गई है कि every bilinear transformation, every bilinear transformation का यहाँ पर क्या मीनिंग है भाई? बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन का यहाँ पर क्या मीनिंग होगा बोलो श्वेता? बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन मोबियस क्या फॉर्मेट होगा?
W is equals to A Z plus B upon C Z plus D, where
बढ़िया, बस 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 बस, W equals to A Z plus B upon C Z plus D. कोई समस्या?
यहाँ पर कंडीशन आगे आपको बताई जा रही है कि A D minus B C does not equals to zero. ये आपको मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन दे दिया गया है, यानी बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन का है या फिर मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन का है, बोथ आर एब्सोल्युटली करेक्ट। ठीक है, क्वेश्चन में कहा गया है कि जो बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा ये सर्किल को सर्किल पर लेकर के जाएगा और किसको किस पर लेकर के जाएगा, स्ट्रेट लाइन को स्ट्रेट लाइन पर लेकर के जाएगा। अभी तुमको याद होगा जो एग्जाम्पल मैंने बताया था, जो तुमको सॉल्व करा था, वो केस असल में इसी का था, सर्किल था और सर्किल से किसमें गए थे, सर्किल में गए थे। क्यों सर्किल में गए थे? क्योंकि जो हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन दिया गया था वो एक्चुअल में बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन था। प्रोसेस क्या था उसका, W is equals to Z upon Z minus two क्या था, अभी देखो तुम लोगों ने नोट किया हुआ है,
Mod of z minus five.
Z upon Z minus five.
Z upon Z upon Z plus one, W is equals to Z upon Z plus one.
Z
ये देखो W is equals to Z upon Z plus one, ये मैपिंग अगर हम पूछें कैसी है तो ये मैपिंग कौन सी होगी, बाइलिनियर होगी या नहीं होगी? अरे यार इसको ध्यान से देखो तो हम ये भी तो लिख सकते हैं प्लस जीरो, नहीं समझे? कुछ यही स्ट्रक्चर तो बन रहा है। क्या A D minus B C zero जा रहा है? नहीं जा रहा है। बाइलिनियर है या नहीं है? इसलिए इसने क्या किया था, सर्किल को ट्रांसफॉर्म किया था किस पर, सर्किल पर। तो एक चीज तो क्लियर होती है कि थ्योरम नंबर टेन में जो बात कही जा रही है वो परम सत्य है, क्योंकि इसको अभी हम लोग एक बाय एग्जाम्पल समझ चुके हैं। ठीक, आगे बढ़ा जाए, थ्योरम के प्रूवमेंट पर आते हैं। अगर सर्किल और स्ट्रेट लाइन की दोनों की बात साइमल्टेनियसली की जाए तो इसके लिए हमें कौन सा, अ, रूल अडॉप्ट करना होता है, कौन सी थ्योरम, कोई थ्योरम बताई थी सर्किल और स्ट्रेट लाइन दोनों को साइमल्टेनियसली बताती है? ये z minus a upon z minus b mod of z minus a upon z minus b equals to k। आगे बढ़ा जाए, बढ़ा जाए आगे। तो कुल मिलाकर के हम इसके अंदर वैल्यूज को पुट करेंगे और इसके अंदर वैल्यूज को पुट करने के बाद में रिजल्ट किसमें आना चाहिए, W के फॉर्म पर आना चाहिए। अगर W के फॉर्म पर सेम स्ट्रक्चर मिल जाता है तो K equals to one पर किसको रिप्रेजेंट कर देगा, स्ट्रेट लाइन को, और K does not equals to one पर किसको रिप्रेजेंट करेगा, सर्किल को। बढ़िया, टारगेट फिक्स हो गया। टारगेट फिक्स होता है तो हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए, सबसे पहले Z की वैल्यू निकाल लेना चाहिए। बोलो जनरेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ए जेड प्लस बी। यहाँ से क्या तुमको देखने को मिलता है, C W Z plus D W equals to A Z plus B. यहाँ से हमको क्या देखने को मिलता है, C W Z minus A Z equals to B minus D W. बोलो बनता है या नहीं बनता है? क्या यहाँ से कुछ हम लोग कॉमन कर सकते हैं? बढ़िया, Z B minus D W, मुझे लगता है Z equals to B minus D W upon C W minus A. बोलो बनता है या नहीं बनता है? यहाँ से सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, देखे रही ना भैया, देखे रही ना इस जगह से आगे बढ़ा रहे हैं, इसी को मॉडिफाई करके ये लाए हैं। Now using Now using कौन सी इक्वेशन इस्तेमाल करने जा रहे हैं, z minus p upon z minus q equals to k। ये, ये k मतलब हमारे पास चल रहा है, k होता है। हम अभी इसके अंदर क्या करने जा रहे हैं, वैल्यूज को पुट करने जा रहे हैं। वैल्यूज हमारे पास क्या है, b minus d W upon C W minus A और माइनस का p whole upon, whole upon b whole upon
B minus T W.
B, नहीं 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 गलत बता रही हो, हाँ b minus D W upon C W minus A, ये क्या है, सी नहीं आएगा, सी, तुम लोग सही बता रहे हो, बढ़िया, गुड।
C Q Q.
एक काम करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं। जैसे ही हमने एलसीएम को लिया, हमें देखने को मिलता है डी डब्ल्यू माइनस का P C W minus A whole upon B minus D W minus का Q C W minus A. बताओ यहाँ तक चीजें क्लियर हैं? अच्छा, थोड़ा सा ध्यान देना क्योंकि इसमें कुछ एक्सपेरिमेंट करेंगे। यहाँ से हमको देखने को मिलता है this implies that z minus p upon z minus q equals to, बोलो यहाँ से आउटपुट क्या देखने को मिल रहा है, b minus ये वाला पोर्शन इससे मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का ए क्यू बना देता है, और यहां से क्या देखने को मिलता है, ए पी बनाएगा बच्चा, b plus A P, W को कर लो कॉमन, माइनस का डब्ल्यू हमने कर लिया कॉमन, तो हमें क्या देखने को मिलता है, हम्म, C plus D, C P plus D, C P plus D, C P plus D, फिर जरा बोलो
A plus
A Q plus B, फिर माइनस का डब्ल्यू हमने कॉमन किया,
C Q plus
सी क्यू प्लस डी। कोई समस्या यहां तक? देखो ये जो एक्सप्रेशन होता है इसमें जेड कैसा है, पॉजिटिव है, तो हमारे पास जब हम स्ट्रक्चर को ला रहे हैं तो हमारे पास स्ट्रक्चर बनना चाहिए था W minus P upon W minus Q equals to K, ये स्ट्रक्चर बनना चाहिए था। डब्ल्यू कैसा होना चाहिए था, पॉजिटिव होना चाहिए था। बोलो होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था? अपने पास डब्ल्यू कैसा आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है। हालांकि मॉडल से कुछ खास इंपैक्ट पड़ेगा नहीं, माइनस साइन कॉमन कर लेंगे और बात बन जाएगी। लेकिन जब तुम बुक में देख रहे होगे तो बुक में उन्होंने इस स्ट्रक्चर को ये नहीं लिया हुआ है, यहाँ पर इन्होंने माइनस साइन को कर लिया है कॉमन, और जैसे ही माइनस साइन को कॉमन करोगे तो आपको देखने को मिलेगा D W minus B upon A minus C W. कोई समस्या? कोई समस्या? बोथ आर एब्सोल्युटली करेक्ट, ये भी एकदम सही है और ये भी एकदम सही है। क्या करना है, सारी वैल्यूज को पुट कर देना है। जैसे एक्सप्रेशन के अंदर सारी वैल्यूज को पुट करते हो तो तुमको क्या देखने को मिलता है, तुमको देखने को मिलेगा, तुमको देखने को मिलेगा कि वहां पर जो स्ट्रक्चर बन रहा है वो वही बन रहा होगा, बस उसमें कैसा आ रहा होगा रिजल्ट, डब्ल्यू पॉजिटिव आ रहा होगा। आगे बढ़ा जाए, बढ़ा जाए आगे। बताइए भाई, शीतल बहुत मुस्कुरा रही है, क्या बात है, कोई समस्या? अच्छा देखते हैं भाई, यहाँ से हमने क्या किया, माइनस साइन को कर लिया कॉमन, तो C P plus D minus का B plus A P whole upon, यहाँ से क्या देखने को मिलता है, W C Q plus D minus का ए क्यू प्लस बी। बोलो भाई कोई समस्या है यहाँ तक? डब्ल्यू का कोफिशिएंट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जेड का कोफिशिएंट क्या है, तो यहाँ पर डब्ल्यू का कोफिशिएंट क्या होना चाहिए, तो फिर हमको यहाँ से क्या करना चाहिए, सी पी प्लस डी को कॉमन कर लेना चाहिए। यहाँ से क्या देखने को मिलता है, B plus A P minus C P plus D, और, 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 और इसको हटा देते हैं यहाँ से। यहाँ से बोलो जरा, यहाँ से C Q plus D, C Q plus D ठीक ठाक चल रहा है ना, चलो ठीक है, तुम लोगों का साथ मिल रहा है, तो फिर इसको आगे रन कराते हैं। सी क्यू प्लस डी, हाँ ये भी सही है, ये मॉडलस के अंदर आ गया पूरा स्ट्रक्चर। ये सी पी डी ये सब क्या है, ये सब कांस्टेंट वैल्यूज ही तो हैं। पी और क्यू वहां पर क्या थे, दो फिक्स्ड पॉइंट ही तो थे। इसके पहले वाली थ्योरम पूरी बताई हुई है जिसमें कि पी और क्यू क्या होते थे, फिक्स्ड पॉइंट होते थे। तो मतलब सी भी कांस्टेंट, डी भी कांस्टेंट, इसमें ये पता है कि ये ए बी सी डी चारों क्या होते हैं, कांस्टेंट होते हैं। कुल मिलाकर के कांस्टेंट इंटू कांस्टेंट एक new constant, constant plus constant एक new constant, constant upon constant भी एक न्यू कांस्टेंट। तो कुल मिलाकर के ये जो स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, अच्छा इसकी वैल्यू हम लोग जानते हैं, इसकी वैल्यू क्या है, के, के। तो C P plus D upon C Q plus D और inside the braces P dash upon Q dash, कुछ इस तरह से। अभी भी कुछ कम तसल्ली मिल रही है, काम करो जरा क्रॉस मल्टीप्लाई कराओ, तो W minus P dash upon W minus Q dash equals to K dash. कोई समस्या? इसके आगे सॉल्व नहीं कर पाओगे? बोलो जरा इसके आगे क्या होगा, वेयर के डैश की वैल्यू क्या आ जाएगी, अरे यार इसका इधर मल्टीप्लाई कराओगे तो क्या जनरेट होगा, K K C Q plus D upon C P plus D. बढ़िया, फिर अरे बस कैसे, पी डैश की वैल्यू देखो है हमारे पास, पी डैश की वैल्यू क्या जा रही है, B plus A P upon C P plus D, और क्यू डैश की वैल्यू क्या जा रही है, A Q plus B upon C Q plus D. कोई समस्या है यहां तक? ये सर्किल को तब रिप्रेजेंट करता है जब के की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। जब यहां पर के की वैल्यू वन पुट किया तो ओवरऑल जो रिजल्ट है वो के डैश पर अब निर्भर करने लगेगा। कुल मिलाकर के दो आउटपुट तुमको इसी जगह से सेम सिचुएशंस पर बताए जा रहे होंगे। कहा जा रहा होगा रिप्रेजेंट्स, रिप्रेजेंट्स सर्किल If k dash does not equals to 1 and straight line, if k dash equals to 1। कोई समस्या? हाँ बोलो, कोई समस्या, कोई आपत्ति विपत्ति, कुछ पूछना हो तो फटाफट पूछो जल्दी से। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, नहीं आ रहा है? हाँ बोलो। कहा?
आपने पहले बताया था कि इक्वल टू माइनस वन पे सर्कल को
मैंने कहा था k equals to minus one कभी लिया ही नहीं जाएगा। ये संदीप का प्रश्न था, किसका आपका प्रश्न था? किसने क्वेश्चन पुट अप किया हुआ था? किसी ने, अनूप ने, किसी ने ये बात कही थी कि k की तीन वैल्यूज वहां से जनरेट हो रही थी। समझने का प्रयास करेंगे, मुझे अभी भी याद है k minus one square equals to zero मैंने किया था तो k की कितनी वैल्यूज जनरेट हुई थी? दो। K equals to plus minus one, हमने कहा था k equals to plus one लेंगे, k equals to minus one नहीं लेंगे। सवाल ये किया गया था क्यों नहीं लेंगे, तो हमने कहा था मान लेते हैं कुछ सर्कमस्टेंसेस को नेग्लेक्ट करते हैं और मान लेते हैं k equals to minus one adoptable है। अगर वो सच में अडॉप्टेबल होगा तो उसको हमें कहाँ रखना होगा, z minus p upon z minus q equals to k, यहाँ पर रख दो माइनस वन। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि मॉडुलस से कोई आउटपुट मिले और वो नेगेटिव में मिले? क्या k equals to minus one हमें लेना होगा? क्या हम कभी लेंगे?
ये तो कल ही बताया।
कल ही तो बताया था, कोई देखता कहाँ है, कोई सुनता कहाँ है। आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए, और कोई समस्या, और कोई समस्या? ठीक है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, फटाफट इसको नोट करो, इसको फटाफट नोट करो और फिर आगे समझने का प्रयास करते हैं।
हम लोगों से भी ले लीजिए।
सबके कर्ज हैं मेरे ऊपर, हाँ मुझे समझ नहीं आता मैं इन लोगों के कर्ज कैसे ही चुकाऊंगा।
दो दो टॉफी दे दीजिएगा उनको।
<laughs> अरे ऐसे तो यार उनको चॉकलेट वॉकलेट हम दिए हैं, लेकिन मतलब फिर भी बात चंद रुपयों की नहीं होती है, बात एक टॉफ़ी की नहीं होती है, बात एक चॉकलेट की नहीं है, बात है फीलिंग्स की। कोई इंसान आपको कितना कंसीडर कर रहा है, और मतलब ये मुझे लगता है कि शायद मतलब मैं मतलब उन फीलिंग्स को शायद कभी उतना रिस्पेक्ट नहीं दे पाऊंगा। देखते हैं भाई क्या हो सकता है। एक वो है मेरी स्टूडेंट सिप्रा, सिप्रा वाजपेयी, कांटेक्ट में है कीर्ति तुम्हारे? नहीं है?
मेरे कॉन्टेक्ट में नहीं, लेकिन जानते हैं उन्हें। अभी कहाँ है वो?
अच्छा, हाँ यहीं कानपुर में ही है।
क्या कर रही है?
उनसे आजकल मेरी लड़ाई चल रही है <laughs> क्योंकि उनको मेरी बात नहीं समझ आती, हमको उनकी बात नहीं समझ आती है।
कर क्या रही है?
वो कुछ टॉप सीक्रेट तरीके से कर रही हैं, मुझे पता है, लेकिन उन्होंने मुझे डायरेक्टली बताया नहीं, तो फिर इस वजह से मैंने भी मतलब डायरेक्टली उनसे पूछा नहीं।
क्या कर
मगर मुझे पता है कि वो मुझे एक साल के बाद फ़ोन करेगी, मुझे पता है नियर अबाउट, जी हाँ बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट। देखते हैं, वो बहुत ज़्यादा मतलब थ्योरम नंबर 11 को डिस्कस करते हैं, थ्योरम नंबर 11 को डिस्कस करते हैं।
शिप्रा एक मेरी ऐसी स्टूडेंट रही है जो कि मतलब मेरी हर एक बात मानती है, मतलब हम कुछ भी कह दें तो वो कभी उस प्रपोजल को रिजेक्ट नहीं करती हैं, लेकिन उनकी एक आदत है कि वो मेरे सामने मतलब उनकी आदत है उस प्रपोजल को तुरंत काट देना। हम कहेंगे ऐसा करना है, वो कहेंगे नहीं करना है, करेंगे वही। हम कहेंगे पूरब में जाना, कहेंगे नहीं हमको पश्चिम में जाना है। हम कहेंगे नहीं तुमको पश्चिम में जाना, कहेंगे नहीं तुमको पूरब में जाना है। तो मतलब वो मेरी हर एक बात, मतलब she is much more talented person और मतलब बहुत शार्प माइंडेड, और अभी भी मतलब वो वही कर रही है जो हम चाह रहे थे। लेकिन <laughs> अभी कैमरा जब ऑफ करते हैं तो फिर बताते हैं वो क्या कर रही हैं।
क्या कर रही है? हम वही पूछ रहे हैं आपसे, आप बता ही नहीं रहे।
<laughs> देखते हैं। और इसलिए उन्होंने काफ़ी टाइम, मुझे लगता है नियर अबाउट अभी वन ईयर होने को आ रहा है, वो हमसे नहीं बात की, हम उनसे नहीं बात की, ना हमने उनको फ़ोन किया, उन्होंने एक दो बार हमसे कांटेक्ट करने की कोशिश की।
सिविल सर्विसेज की तैयारी कर
देखते हैं क्या हो सकता है। थ्योरम नंबर इलेवन, <laughs> कुछ बेहतर वो मेरे सपनों को साकार करेगी। Theorem number eleven,
नासा की तैयारी कर रही है।
find, find the Mobius और linear transformation which transform the half plane into the circle. समझने का जरा प्रयास करना। थ्योरम नंबर इलेवन दिखा, find all the Mobius transformation. हमको क्या जनरेट करना है? एक मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन जनरेट करना है। हमको क्या जनरेट करना है? एक मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन जनरेट करना है। अगर एक मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन जनरेट करना है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आंसर हमारा ये आ चुका है, A Z plus B upon C Z plus D. बोलो आंसर आया या नहीं आया? यही तो है मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन। अब ये जो मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन है इसको दी गई सर्टेन कंडीशंस पर होल्ड कराना है। मेरी बात समझे कि नहीं समझे? इसको क्या करना है? दी गई सर्टेन कंडीशंस पर होल्ड कराना है, बात बन जाएगी। क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है? क्वेश्चन में कहा जा रहा है transform the half I Z. I Z मतलब समझ रहे हो, imaginary part of Z. Z equals to क्या है? एक्स प्लस आयोटा वाई। तो इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड क्या बनता है? वाई। अब क्वेश्चन में कहा गया है कि imaginary part of Z is greater equals to zero. किससे बड़ा है? जीरो से बड़ा है। कितना बड़ा है? बहुत बड़ा है। इतना बड़ा है कि ये प्लस इन्फिनिटी की तरफ रोटेट कर जाएगा। किधर? Plus infinity. अब हम इसको अगर हम देखें तो ध्यान से जरा समझते रहना, क्योंकि ये इससे दो तीन थ्योरम्स रिलेटेड हैं। ये y is greater than zero, y zero से बड़ा है। कितना बड़ा है? बहुत बड़ा है। इतना बड़ा है कि प्लस इन्फिनिटी जाएगा। प्लस इन्फिनिटी कहाँ नीचे मिलता है? ऊपर मिलता है। बढ़िया, बहुत ही सिंसियर हो करके हमारे अनूप जवाब देते हैं। बताइए मैंने बहकाने के लिए क्या क्या नहीं किया, लेकिन आखिरकार इन्होंने बिल्कुल चतुराई के साथ में ही रिप्लाई किया। बढ़िया। हाँ, जबकि कहा गया है कि y is greater equals to zero, जबकि क्या बात कह दी गई है, y is greater equals to zero, मतलब y जो है वो चार क्वाड्रेंट में कौन कौन से क्वाड्रेंट पर रहेगा? अपर मतलब फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड, कोई समस्या? फर्स्ट और सेकंड, दो चीजों को समझना होगा।
इसमें दोनों पॉजिटिव, इसमें निगेटिव पॉजिटिव। तो अगर हम यहाँ पर लेते हैं z equals to x plus iota y, तो ये वाला जो हिस्सा जाएगा ये किसमें चला जाएगा, minus x plus iota y. बोलो जाएगा या नहीं जाएगा? तुमने दो चीजें सीखी होंगी, एक वो कॉन्जुगेट वाला प्रोसेस सीखा होगा और एक इधर से रिवर्स वाला प्रोसेस सीखा होगा, दोनों ही 90 डिग्री पर होल्ड करते हैं। फिलहाल ये बात की बात रही, इधर पर आते हैं। बुक से थोड़ा सा अलग होगा लेकिन बेहतर होगा। बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन यही है, हमें किसी भी तरीके से ये जो कंडीशंस दी जा रही हैं इनको यहाँ पर होल्ड कराना है, ठीक है। अगर एक पॉइंट हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट पर जाएगा तो दूसरा पॉइंट क्या थर्ड में जा सकता है, क्या फोर्थ में जा सकता है? जब है ही नहीं नीचे तो जाएगा कहाँ से यार। ये देखो रेस तुमको अपवर्ड भेज रही है, तो तुम्हारा जो डायग्राम है नीचे वाला कुछ रीजन ही नहीं है, सब कुछ ऊपर ही ऊपर है। तो इसका जो इस पॉइंट का जो हम इमेज लेंगे क्या वो इस रियल एक्सिस के करस्पॉन्डिंग बन सकता है? कभी नहीं बनेगा। किसके करस्पॉन्डिंग बनेगा? हमेशा इमेजिनरी एक्सिस के करस्पॉन्डिंग ही बनेगा, माने कहीं वो इधर आएगा। बोलो आएगा या नहीं आएगा? आ जाएगा, बढ़िया। तो कुल मिलाकर के हम इसके जनरेट करेंगे क्रिटिकल पॉइंट्स। कौन से पॉइंट्स? Critical points. Critical points मैंने तुमको बताए थे क्या होते हैं, क्रिटिकल पॉइंट्स क्या होते हैं? हाँ, जहां पर इंफिनिटी और जीरो हो जाए। अब बोलो क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने के लिए हमको क्या करना होगा? पहली बार में तो A Z plus B equals to zero करना होगा, अगर हम चाहते हैं कि डब्ल्यू इक्वल्स टू जीरो मिले तब। और इस सिचुएशन में जेड की वैल्यू तुमको क्या देखने को मिलती है? माइनस का B upon A, W equals to zero, ठीक है। और फिर जब सेकेंड राउंड की हम लोग बात करते हैं, एंड सेकेंड राउंड की बात करते हैं तो हमको क्या देखने को मिलता है? डब्ल्यू इक्वल्स टू इन्फिनिटी। ये तुमको तब मिलेगा जब C Z plus D equals to zero, this implies that, ये क्या इंप्लाइज कर देगा? डब्ल्यू इक्वल्स टू इन्फिनिटी तब मिल रहा है जब जेड इक्वल्स टू माइनस का डी अपॉन सी मिलेगा। बोलो बात समझ में आती है नहीं आती है? कुल मिलाकर के डब्ल्यू इक्वल्स टू जीरो और डब्ल्यू इक्वल्स टू इन्फिनिटी दो क्रिटिकल पॉइंट्स हमको मिल चुके हैं। इन क्रिटिकल पॉइंट्स के मिलने के बाद में हम इसी इक्वेशन वन को मॉडिफाई करने जा रहे हैं। अगेन यूजिंग वन, जैसे ही हमने यूजिंग वन लिया हमें देखने को मिलता है A Z plus B upon C Z plus D. हमने क्या किया, हमने क्या किया, हाँ बोलो क्या हो गया, ए को कॉमन कर लिया, Z plus B by A upon, यहां से देखो जरा सी को कॉमन कर लिया, Z plus D by C. बोलो बनेगा या नहीं बनेगा? सवाल है कि क्यों भैया, जवाब ये है। क्लियर? हम क्या करना चाह रहे हैं, हम करना ये चाह रहे हैं कि जो W है इसको हम लिखना चाह रहे हैं A upon C inside the braces Z minus minus का B upon A। बोलो बनेगा? Z minus minus का D upon C, बोलो बनेगा?
कोई समस्या यहाँ तक? बढ़ा जाए आगे, आगे बढ़ा जाए। इसमें कुछ पूछना हो तो बताओ। अरे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। डन। हमने लेट किया, हमने लेट किया माइनस का बी अपॉन ए को अल्फा और माइनस डी अपॉन ए को अल्फा डैश। मुझे लगता है alpha bar I think assume किया गया है, अल्फा बार। आगे बढ़ा जाए, सारी वैल्यूज को पुट करो तो W इक्वल्स टू क्या देखने को मिलता है, A upon C Z minus alpha upon Z minus alpha bar. बोलो मिलेगा या नहीं मिलेगा? मिल जाता है। आगे बढ़ा जाए, क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखो। हमने ये किसकी वैल्यू निकाली है, हमने ये W की वैल्यू निकाली है। ट्रांसफॉर्मेशन में कह रहा है कि ये वाला जो प्लेन है, ध्यान से जरा समझना, ये वाला जो रीजन है वो कह रहा है ये रीजन ट्रांसफॉर्म होगा और ट्रांसफॉर्म होने के बाद में mod of z equals to one में तब्दील होगा, mod of w equals to one में। मॉड ऑफ w का मतलब तुम लोग समझ रहे हो, ये अभी किस प्लेन पर था, ये एक्स वाई प्लेन पर था। इमीडिएटली किसमें ट्रांसफर हो जाएगा, यूवी प्लेन पर ट्रांसफर हो जाएगा। Mod of w equals to one का मतलब क्या है, एक सर्किल बन जाएगा जिसका सेंटर कहां पर होगा, ओरिजिन पर होगा, और साथ ही साथ इसका रेडियस कितना हो चुका है, वन हो चुका है। कोई समस्या यहाँ तक? यहाँ तक कोई समस्या? अभी जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो याद रखना केवल सरकमफ्रेंस ही डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि mod of z equals to one यानी मॉड ऑफ z नहीं है यार, mod of z w equals to one, ये इसका इक्वेशन था। इसमें हमारे पास क्या है, केवल सरकमफ्रेंस है, अंदर का कोई रीजन नहीं है, इस बात को अपने दिमाग में रखना। Now mod of w equals to one ये आपको क्वेश्चन में दिया गया है, ठीक है। तो mod of w a upon C z minus alpha upon z minus alpha bar equals to one, बोलो बनता है या नहीं बनता है? बन जाता है। आगे बढ़ा जाए, यहां से फिर देखो ए अपॉन सी मॉडुलस रहा, z minus alpha upon z minus alpha bar equals to क्या रहा, वन रहा, ठीक है। ये वाली जो कंडीशन दी गई है, ये जो पूरा ओवरऑल स्ट्रक्चर चल रहा है, ये स्ट्रक्चर तुमको दिया जा रहा है imaginary part of z is greater और इक्वल्स टू जीरो। ग्रेटर और इक्वल्स टू जीरो का मतलब भैया पहले समझ लेते हैं। दो कंडीशन इन्वॉल्व हैं, एक तो z is greater than zero, दूसरा z equals to zero, मतलब इमेजिनरी पार्ट, मतलब इमेजिनरी का मतलब यहाँ से y की बात की जा रही है, y इक्वल्स टू जीरो और y is greater than zero. Y equals to zero तुमको ये सिंपली x axis को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब जो रियल एक्सेस है केवल उसको बता रहा है। जो दूसरी वाली कंडीशन है वो रेस को ऊपर लेकर के जा रही है। कोई समस्या यहाँ तक? तो जब यहां पर, जब स्ट्रक्चर में ये वाला पूरा रीजन इक्वल जीरो के लिए सॉल्व किया जाएगा तो देखो वहां पर z इक्वल्स टू जीरो रखा जा रहा है। कहा गया है तुमको क्वेश्चन में कि ये आउटपुट, ये वाला आउटपुट वन के इक्वल, मतलब mod of w equals to one तब होगा जब z इक्वल्स टू क्या होगा, जीरो होगा। क्या होगा, जीरो होगा। देखो क्वेश्चन में दिखा, थ्योरम में दिखा, नहीं दिखा, दिखा कहाँ है, हाँ, द पॉइंट देखो इक्वेशन 3 के ठीक नीचे देखो, इक्वेशन 3 के ठीक नीचे दिखा, the point z equals to 0 on the boundary of the half plane. वो बाउंड्री यही है, यही जो रियल एक्सेस वाली बाउंड्री है, यही पूरी बाउंड्री तब्दील हो रही है आकर के किसमें, इस सरकमफ्रेंस में। क्लियर? तो यहाँ से बताते हैं कि ये रिजल्ट तब है when z equals to 0, when z equals to 0। अब देखो यहाँ से क्या करने जा रहे हैं, जब z equals to 0 है तो उसको यहाँ पर सीधे हम z equals to 0 इधर पे रखे दे रहे हैं। जैसे ही रखते हैं तो यहाँ से तुमको क्या देखने को मिलता है, mod of a upon c 0 minus alpha upon 0 minus alpha bar equals to 1। कोई समस्या? आगे बढ़ा जाए। यहाँ पर जो अल्फा और अल्फा बार चल रहे हैं दोनों एक दूसरे को कर देंगे कैंसिल। अब कारण बताओ क्यों करेंगे? नहीं यार, मॉड कैंसिल कहाँ कर देंगे? अगर मॉड, मॉड मतलब ऐसा थोड़ा ही होगा, एक पे मॉड है एक पे नहीं है,
मॉड ऑफ जेड बार वही हो जाएगा, मॉड ऑफ जेड बार।
तो ऊपर वाले पर भी तो फिर मॉडुलस रन होगा ना, तो ऊपर वाले पर मॉडुलस आ जाएगा, नीचे वाले से हट जाएगा।
मॉड ऑफ जेड और मॉड ऑफ जेड बार की वैल्यू सेम होगी।
मॉड ऑफ जेड ये सही है, मॉड ऑफ जेड और मॉड ऑफ जेड बार की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी। तो ओवरऑल अब हमको पता चलता है mod of C equals to क्या मिल जाता है, 1। जैसे हमने यहाँ से मॉडुलस को हटाया तो हमने बताया a upon C equals to e to the power I lambda. क्या बताया, a upon C equals to e to the power I lambda. इसको उठाना है और उठा करके इन इक्वेशन 2 में रख देना है। ये रही इक्वेशन 2। जैसे ही इक्वेशन 2 में आपने रखा तो W की वैल्यू देखो क्या जनरेट हो रही है, e to the power I lambda z minus alpha upon z minus alpha bar. ये है आपका रिक्वायर्ड मोबियस ट्रांसफॉर्मेशन। नहीं मेरी बात समझे? क्लियर? कोई समस्या? आगे बढ़ा जाए, बढ़ा जाए आगे, बढ़ा जाए आगे, गुड। इसी में आओ नेक्स्ट थ्योरम।
सर टाइम बस करिए।
ठीक है, अच्छा तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट क्लास में कुछ न्यू प्रॉब्लम्स के साथ में। मैं उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। Thank you so much to all of you and as always may God bless you all.
अब बताइए क्या कर रही है वो?